ओम शांति। आज 6 दिसंबर 2021 के बाबा के मधुर महावाक्य सुनेंगे। और आज की मुरली में बाबा कहे, समय प्रति समय माया बच्चों की परीक्षा जरूर लेती है, विरोध करती है, किसी न किसी व्यक्ति द्वारा ऑपोजिशन होता है, लेकिन इन सब का सामना करने के लिए अंदर में निश्चय पक्का होना चाहिए कि हमें कौन मिला है। स्वयं भगवान हमारा साथी बना है जो हमें पढ़ा रहे हैं। बाबा कहे जब ये निश्चय पक्का हो तो कोई भी प्रकार का विरोध हो उसका सामना कर उसमें विजयी हो सकते हैं। परंतु अगर ये निश्चय पक्का नहीं है तो फिर अंदर में मूंझ होती है, कंफ्यूजन होता है। फिर बाबा कहे धीरे धीरे ज्ञान को छोड़ देते हैं और पुनः भक्ति का सहारा ले लेते हैं। तो इसीलिए अपने निश्चय को चेक करना है। साथ ही साथ जो कहा जाता है निश्चय बुद्धि विजयंती, तो बाबा कहे ऐसे पक्के निश्चय बुद्धि बनना है। सुनते हैं बाबा के मधुर महावाक्य। ओम शांति। मीठे बच्चे, दान में दी हुई चीज कभी भी वापस नहीं लेना। वापस लेंगे तो आशीर्वाद के बदले श्राप मिल जाएगा। प्रश्न है आज की मुरली से, कौन सा निश्चय पक्का हो जाए तो किसी भी विरोध का सामना कर सकते हैं? उत्तर, अगर निश्चय हो जाए कि हमको भगवान मिला है, उसे याद कर हमें विकर्म विनाश करने हैं, विश्व की बादशाही लेनी है, तो सब ऑपोजिशन खत्म हो जाएगा, सामना करने की शक्ति आ जाएगी। निश्चय की कमी है तो मूंझ जाते हैं, फिर ज्ञान को छोड़ भक्ति में लग जाते हैं। आज की मुरली से पहले गीत बजा है, तुम्हें पाके हमने जहान पा लिया, जमीन तो क्या आसमान पा लिया। ओम शांति। यह गीत कौन सुनते हैं? बच्चे सुनते हैं, वही अर्थ को भी समझते हैं। प्रजा भी जो सुनती है वह भी विश्व का मालिक बनती है।
जैसे भारतवासी सब कहते हैं हमारा भारत, वैसे वहां भी यथा राजा रानी तथा प्रजा सब समझते हैं विश्व के मालिक है। जैसे यूरोपवासी आए, भारत में यूरोपवासी आए तो वह भी कहते थे हम हिंदुस्तान के मालिक हैं। उस समय फिर हिंदुस्तानी नहीं कहेंगे कि हम हिंदुस्तान के मालिक हैं। क्यों? वह गुलाम थे, राजाई सारी उन्हों के हाथ में थी। कितना सुंदर बाबा कंपैरिजन बताते हैं कि जिस तरह विदेशी आक्रमण भारत पर जब हुआ तो वो समझते थे कि हम हिंदुस्तान के मालिक हैं, हिंदुस्तानी नहीं समझ सकते थे क्योंकि वो गुलाम थे। इसी तरह जो देवी देवताएं सारे विश्व के मालिक थे, फिर हमारा राज्य भाग्य रावण ने छीना। अभी हमको अपना राज्य चाहिए, यह पराया राज्य है। गाया भी जाता है दूर देश के रहने वाले, अब तुम अपना राज्य ले रहे हो, तुम कोई के लिए लड़ते नहीं हो। इसमें कोई हिंसक लड़ाई की बात नहीं है, अपने लिए ही तुम सब कुछ करते हो। वह सेना लड़ती है अपने प्रेसिडेंट व प्राइम मिनिस्टर के लिए। बड़े आदमी तो वह बनते हैं ना, उनको नशा अच्छा रहता है, फिर भी अभी कहते हैं ना भारत हमारा है। परंतु भारतवासियों को ये पता ही नहीं है कि यह कोई हमारा राज्य नहीं है, यह रावण का राज्य है जिसमें हम रह रहे हैं। राम राज्य में ऐसे नहीं कहेंगे कि यह पराया राज्य है। जब राम राज्य में होते हैं तब ऐसे नहीं कहेंगे कि यह पराया है। अभी भारत पर रावण का पूरा राज्य है। राम का राज्य था, देवताओं का राज्य था, अभी नहीं है। तुम जानते हो पांच हजार वर्ष के बाद हम राज्य ले रहे हैं। किससे? परमात्मा बाप से। राम अक्षर कहने से लोग मूंझते हैं, इसीलिए बेहद का बाप कहना ठीक है कि बेहद का बाप है। बाप अक्षर बहुत मीठा है।
बाप ही वर्षा याद दिलाते हैं। एक बाप के सिवाय और सब कुछ भूल जाना है। हम आत्माएं बाप से वर्षा ले रही है। बाप आकर तुमको आत्म अभिमानी बनाते हैं। अपना स्वराज्य लेने के लिए पहले आत्म अभिमानी बनना बहुत आवश्यक है। हम आत्मा है। आत्मा कितनी छोटी महीन है, उसमें चौरासी जन्मों का पाठ भरा हुआ है। यह मोटी बुद्धि वाले मनुष्य नहीं जानते हैं, न समझा सकते हैं। बाबा से वर्षा ले रहे हैं, कितना सहज है, परंतु माया भुला देती है। इसीलिए बच्चों को मेहनत करनी पड़ती है। इसमें कोई हथियार बारूद की बात नहीं। रावण के साथ की लड़ाई में न कोई हथियार न बारूद की बात है, न कोई ड्रिल आदि सीखनी है, न कोई शास्त्र आदि उठाना है। सिर्फ बाबा को याद करना है, सिर्फ बाबा को याद करना है। बाप जो सुनाते हैं वह धारण करना है। हम अपना राज्य भाग्य ले रहे हैं। जैसे नाटक में एक्टर्स पार्ट बजाकर फिर कपड़े बदली कर अपने घर जाते हैं, वैसे तुम्हारी बुद्धि में भी है कि अब नाटक पूरा होने वाला है, अब अशरीरी बनकर घर जाना है। हम हर पांच हजार वर्ष के बाद पाठ बजाते हैं, आधा कल्प राज्य करते हैं, आधा कल्प गुलाम बन जाते हैं। बच्चों को कोई जास्ती तकलीफ नहीं देते हैं। बुद्धि में सिर्फ याद रखनी चाहिए, बुद्धि में सिर्फ बाबा की याद रहनी चाहिए। पुरुषार्थ कर जितना हो सके ये भूलना नहीं चाहिए। अब नाटक पूरा होता है, बाकी थोड़ा समय है, हमको जाना है। ऐसे ऐसे अपने साथ बातें करते करते तुम पावन बन वापस चले जाएंगे। हर एक बच्चा जान सकता है कि मैं बाबा को कितना याद करता हूँ। बाबा कहे ये तो हर एक को अपने आप पता चलता है कि मैं बाबा को कितना याद करता हूँ। चाहे कोई चार्ट लिखे या न लिखे, परंतु बुद्धि में तो रहता है ना। तो सारे दिन में हमने क्या-क्या किया। जैसे व्यापारी लोग अपनी मुरादी संभालते हैं, रात्रि को सारा लेखा जोखा सब देख लेते हैं। तो बाबा कहे जैसे व्यापारी लोग अपनी मुरादी संभालते हैं रात्रि को, यह भी व्यापार है। रात्रि को सोने के समय जांच करते हैं, सारे दिन में बाप को कितना याद किया, कितनों को बाप का परिचय दिया। जो होशियार होते हैं उनका धंधा अच्छा चलता है, बुद्धू होगा तो धंधा भी ऐसे ही चलेगा। यह तो अपनी कमाई करनी है, बाबा को याद करके अपनी कमाई करनी है। बाप सिर्फ कहते हैं मुझे याद करो, चक्र को याद करो तो चक्रवर्ती राजा बनेंगे। इसमें टू मच आशाएं नहीं होनी चाहिए। गांव में रहने वालों को आशाएं कम रहती है, शाहूकारों को बहुत होती है। वह अपनी गरीबी में ही खुश रहते हैं। गांव वाले अपनी गरीबी में ही खुश रहते हैं। रोटला खाने पर हिर जाते हैं, सुखी रोटी खाने की आदत पड़ जाती है। शाहूकारों में इच्छाएं बहुत होती है, माँ बाप को ही तंग कर देते हैं। बाबा अनुभवी है। गरीबों पर रहम भी आता है। गरीब देखेंगे इतना बड़ा आदमी ज्ञान सुनता है तो हम भी सुने। चित्र तो बाबा ने बहुत बनवाए हैं। कोई कहते हैं हमको सर्विस चाहिए, बाबा कहते हैं पहले तुम होशियार बनो फिर सर्विस पर जाओ, क्योंकि आजकल भक्ति का भी जोर है। एक तरफ समझाओ, दूसरे तरफ गुरुओं की चक्री चलती है, वह डरा देते हैं, तुम अगर भक्ति नहीं करेंगे तो तुमको फल कैसे मिलेगा? भक्ति से तो भगवान मिलता है। जब तक इस ज्ञान में पक्का हो जाए, पूरा निश्चय हो जाए कि हमको भगवान मिला है, वह हमको कहते हैं कि मुझे याद करो तो विकर्म विनाश हो जाए। जब ये पक्का निश्चय जम जाए तब ही किससे सामना कर सके। तुम्हारे से ही ऑपोजिशन है। बाबा कहे और तो किसी से नहीं है, भक्ति करने वालों से नहीं है, तुम्हारे से ही ऑपोजिशन है। तुम एक बात कहते वह दूसरी बात कहते। दुनिया में बहुत मठ पंथ है, जहां मनुष्य जाकर कुछ न कुछ सुनकर आते हैं। गीता का भी भिन्न भिन्न अर्थ सुनाते हैं तो मनुष्य फंस पड़ते हैं। सन्यासी कभी गृहस्थियों को नहीं कहेंगे कि विकार में नहीं जाओ। अगर वह कहे भी कि निर्विकारी बनो, फिर क्या होगा? एम ऑब्जेक्ट तो कुछ है नहीं उनके पास, ये एम ऑब्जेक्ट तो है नहीं कि हमें नर से नारायण बनना है, इसीलिए हमें निर्विकारी बनना है। उल्टा रास्ता बताने वाले दुनिया में बहुत है, सच्चा रास्ता बताने वाले हैं थोड़े, उन पर भी माया का बहुत वार होता है। दिल कहेगी कि पवित्र बने, परंतु माया बुद्धि को फिराती रहेगी, बहुत खराब ख्यालात लाती रहेगी। माया की लड़ाई है बहुत, चलते चलते तूफान बहुत आते हैं। अगर कोई भी विकार का भूत अंदर होगा तो दिल को खाता रहेगा। कोई को कहेगा क्रोध का दान दो और खुद क्रोध करते रहेंगे तो लोग कहेंगे तुम खुद क्रोध करते रहते हो, फिर हमको कैसे कहते हो? तो क्रोध को भी छोड़ना ही पड़े। क्रोध कोई छिपाकर तो नहीं किया जाता है। क्रोध में तो आवाज बहुत होता है, आपस में लड़ते हैं, एक दो को गाली देते हैं। बाबा देखते हैं क्रोध का भूत निकलता ही नहीं है। बाबा देखते हैं बच्चों में कई बार क्रोध का भूत निकलता ही नहीं है। कोई कोई यहाँ सन्मुख बाबा के होते भी क्रोध कर लेते हैं। बहुतों में क्रोध का भूत आ जाता है। ये बहुत खराब है, तंग करते हैं। बाबा तो फिर प्यार से समझाते हैं। अगर नाम बदनाम करेंगे तो फिर पद भी भ्रष्ट कर देंगे। अगर नाम बदनाम करेंगे तो फिर पद भी भ्रष्ट कर देंगे। यह तो समझाना चाहिए कि तुमने पांच विकार बाबा को दान दिए हैं तो फिर वापस क्यों लेते हो? बाबा कहे दान दी हुई चीज तो वापस नहीं ले सकते हैं, तो इसीलिए समझाओ कि तुमने पांच विकार बाबा को दान दिए हैं तो फिर वापस क्यों लेते हो? अगर फिर क्रोध कर लिया तो ग्रहण छूटेगा नहीं, वह फिर वृद्धि को पाता है। बाप की आशीर्वाद के बदले श्राप मिल जाता है।
जो क्रोध करता है तो बाबा कहे वो अपने आप को श्रापित कर देता है, क्योंकि बाप के साथ धर्मराज भी है। यह भी ड्रामा में नोंद है। क्रोध करना यह भी पाप है। जिनमें पांच विकार है उनको पापात्मा कहा जाता है। सतयुग में है सब पुण्य आत्मा, वहां कोई पाप नहीं करते। अभी जन्म जन्मांतर के पापों का बोझा सिर पर बहुत है। पहले योग बल से कट करना है। माया बड़ी खराब है, लोभ बहुतों में है, क्रोध भी है। अब बाबा लोभ पर आते हैं। लोभ बहुतों में है, कपड़े का, जूते का, पाए पैसे की बात का भी लोभ है, तो झूठ बोलते रहते हैं। लोभ हमेशा झूठ बुलवाता है। यह सब लोभ की निशानियां हैं। यहाँ तो सब कुछ मिलता है, बाबा के घर में तो सब कुछ मिलता है, बाहर में तो घर घर में खिटखिट लगी हुई है। संग भी बहुत खराब है। पति ब्राह्मण तो स्त्री शूद्र, स्त्री ब्राह्मणी तो पति शूद्र। घर में ही हंस और बगुले, बहुत खिटपिट रहती है। अपने को शांत रखने की युक्ति रखनी होती है। घर बार छोड़ना भी बाबा अलाउ नहीं करते। ऐसे बहुत आश्रम है जहां बाल बच्चों सहित जाकर रहते हैं। फिर खिटपिट तो सब जगह होती होगी, शांति कहां भी नहीं है। सच्ची सच्ची शांति, सुख, पवित्रता 21 जन्म के लिए तुम बच्चों को अब मिल रही है। ऐसी मत और कोई दे ना सके। बाबा हम बच्चों को कितनी ऊंची ते ऊंची श्रीमत देते हैं कि रहना है घर गृहस्थ में, लेकिन घर गृहस्थ में रहते हुए भी बाबा को याद करना है और विकारों का दान देना है। ऐसी मत और कोई दे ना सके, जिससे बाबा कहे सच्ची सच्ची शांति, सुख, पवित्रता 21 जन्म के लिए बच्चों को मिल जाती है। बाबा कहते हैं मैं कितना दूर देश से आता हूं सर्विस करने, तुमको भी सर्विस करनी है। प्रदर्शनी मेले में बहुत नहीं समझ सकते, बल गवर्नर ओपनिंग करते हैं, परंतु यह थोड़ी बुद्धि में आता है कि इन्हों को परमात्मा पढ़ाते हैं ब्रह्मा द्वारा, जिससे विश्व का वर्षा मिलता है। सिर्फ कहते हैं अच्छा है।
माताएं अच्छा कर्तव्य कर रही है, श्रेष्ठाचारी बना रही है। बल यह भी लिखते हैं कि मैं मानता हूं कि गीता भगवान ने गाई है। ये भी ओपिनियन में लिख के जाते हैं कि मैं मानता हूं कि गीता भगवान ने गाई है। लिख दिया परंतु बुद्धि में थोड़ी बैठता है, न पुरुषार्थ चलता है समझने का। तुम्हारी बुद्धि में है कि शिव बाबा ब्रह्मा द्वारा कहते हैं कि मुझे याद करो तो तुम यह लक्ष्मी नारायण बनेंगे। ये पैगाम सबको सुनाना है। तुम पैगंबर के बच्चे हो और जो भी आते हैं वह धर्म स्थापक है। तुम सबको ये मैसेज सुनाओ कि बाबा स्वर्ग नई दुनिया की स्थापना कर रहे हैं। बाबा कहते हैं अगर तुम मुझे याद करेंगे और पवित्र रहेंगे तो तुम भी स्वर्ग के मालिक बन जाएंगे। घड़ी घड़ी ये ख्यालात चलने चाहिए। कच्ची अवस्था होने के कारण धंधे धोरी में जाते हैं तो सब कुछ भूल जाता है। फिर जो कुछ महावाक्य सुनते हैं वह भी व्यर्थ नहीं जाते हैं। बाबा ने जो ज्ञान सुनाया वो ज्ञान थोड़ा भी सुना तो बाबा कहे वो व्यर्थ नहीं जाते हैं। एक एक रत्न कम नहीं है, एक रत्न भी स्वर्ग का मालिक बना सकता है। कितना बाबा ने गहरी बात कही कि बाबा का एक रत्न भी जिसने धारण कर लिया वह भी स्वर्ग का मालिक बना सकता है। गाते भी है, भारत हमारा बहुत ऊंच देश है। तुम जानते हो हमारा भारत जो स्वर्ग था वह अब नरक बना है। अब फिर बाबा कहते हैं माम एकम याद करो तो विकर्म विनाश होंगे। प्रजा तो ढेर बनती जाती है, वृद्धि भी होती रहती है, सेंटर्स खुलते ही रहते हैं। बाप भी कहते हैं गांव में जाकर सर्विस करो। ऐसे बहुत गांव है जहां मिलकर क्लास करते हैं। फिर बाबा को पत्र लिखते हैं, तुम बच्चों का काम है ब्राह्मण धर्म को बढ़ाना ताकि सब मनुष्य देवता बन जाए। हाँ, कितनी बाबा की ऊंची रहम की भावना है कि सब मनुष्य देवता बन जाए। यहाँ वाला जो होगा वह और सत्संगों में नहीं फंसेगा। यहाँ मुख्य बात है पवित्रता की। इस पर ही बाप बच्चों के, स्त्री पुरुष के, पुरुष स्त्री के दुश्मन बन जाते हैं। गवर्नमेंट भी कहती है यह क्या करते, बाबा कहे गवर्नमेंट भी कहती है ये क्या करते।
यह क्यों होता है? परंतु धर्म में इंटरफियर तो कर नहीं सकती। गवर्नमेंट धर्म में इंटरफियर तो कर नहीं सकते। स्वराज्य तो स्थापन कर ही लेंगे। पहले जो लड़ाई लगी है और इसमें रात दिन का फर्क है। पहले जब पार्टीशन के समय जो लड़ाई लगी थी, दूसरा विश्व युद्ध हुआ था, और इसमें जो अंतिम लड़ाई लगेगी इसमें रात दिन का फर्क है। ये बॉम्ब्स आदि पहले नहीं थे। तुम जानते हो हमारे राज्य में लड़ाई का नाम निशान भी नहीं होगा। सतयुग त्रेता सुख, द्वापर कलयुग दुख, नई दुनिया और पुरानी दुनिया। दुनिया एक ही है, सिर्फ नई और पुरानी बनती है। अब पुरानी दुनिया विनाश हो, नई बनने वाली है। यह पुरानी दुनिया अब कोई काम की नहीं रही है, फिर नई दुनिया चाहिए। दिल्ली में कितने बार नए महल बने होंगे? बाबा कहे सतयुग के अंदर नई दिल्ली में कितने नए महल बने होंगे। जो आते हैं वह तोड़ फोड़ कर फिर अपना नया बनाते हैं यादगार के लिए। जब बड़ी लड़ाई लगेगी तो ये सब टूट फूट जाएगा, फिर नई दुनिया में नए महल बनाएंगे। फिर जितना जो पढ़ेगा उतना ऊंच पद पाएगा। कोई अच्छा पढ़ते हैं, कोई कम, ये तो चलता रहता है। तुम बच्चे ये पक्का याद रखो कि हमने अब चौरासी जन्म पूरे किए हैं, अब हमको घर जाना है। ये पुराना शरीर छोड़ हम अपने घर जाएं, ऐसी पक्की अवस्था हो जाए, फिर और क्या चाहिए। ऐसी अवस्था में कोई शरीर भी छोड़े तो बहुत उच्च कुल में जन्म लेंगे। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम सब रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। आज की मुरली से धारणा के लिए मुख्य सार है। पहली पॉइंट, अपनी कमाई जमा करने के लिए बाप और चक्र को याद करते रहना है। माया की चक्री में कभी नहीं आना है। टू मच आशाएं नहीं रखनी है। दूसरी पॉइंट, मनुष्य को देवता बनाने के लिए अपने ब्राह्मण धर्म को बढ़ाना है। गांव-गांव में जाकर सेवा करनी है।
आज का बाप दादा का मधुर वरदान हम बच्चों के प्रति है, बार बार हार खाने के बजाय बलिहार जाने वाले मास्टर सर्वशक्तिमान विजयी भव। बार बार हार खाने के बजाय बलिहार जाने वाले मास्टर सर्वशक्तिमान विजयी भव। स्वयं को सदा विजयी रत्न समझकर हर संकल्प और कर्म करो तो कभी भी हार हो नहीं सकती। मास्टर सर्वशक्तिमान कभी हार नहीं खा सकते। यदि बार बार हार होती है तो धर्मराज की मार खानी पड़ेगी और हार खाने वालों को भविष्य में हार बनाने पड़ेंगे। हार खाने वाले को भविष्य में हार बनाने पड़ेंगे। कैसे? द्वापर से अनेक मूर्तियों को हार पहनाने पड़ेंगे। इसलिए हार खाने के बजाय बलिहार हो जाओ। अपने संपूर्ण स्वरूप को धारण करने की प्रतिज्ञा करो तो विजयी बन जाएंगे। आज का स्लोगन है, कब शब्द कमजोरी सिद्ध करता है, इसीलिए कब करेंगे नहीं, अब करना है। बहुत सुंदर बात बाबा ने कही, कब शब्द कमजोरी सिद्ध करता है। कई लोग सोचते ना, अच्छा कब कर लेंगे, बाद में कर लेंगे, तो कब शब्द कमजोरी सिद्ध करता है, इसलिए कब करेंगे नहीं, अब करना है। अच्छा, ओम शांति।